तो हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम फिर से एक जो है कंपैरिजन करने वाले हैं डिस्प्ले टेस्ट का, जो कि हमारे पास पहला फोन होने वाला है ये है वीवो की तरफ से वीवो वी पच्चीस प्रो, और दूसरा जो फोन होने वाला है ये है हमारे पास आईटेल का S23plus वाला फोन। क्योंकि दोनों ही फोन्स के अंदर आपको जो है डिस्प्ले मिलती है, थ्री डी कर्व डिस्प्ले आपको देखने को मिल जाती है, साथ ही आपको एमुलेट पैनल आपको देखने को मिलता है। तो भाई डिस्प्ले टेस्ट तो बनता है, क्योंकि वीवो वाले फोन्स का जो प्राइस है ये आपको मिलता है लगभग छब्बीस से सत्ताईस हज़ार रुपये का, और जबकि ये आपको मिल जाता है मात्र तेरह हज़ार रुपये में। तो वो चीज़ हम ट्राई करने वाले हैं कि डिस्प्ले के मामले में ये वाला फ़ोन इस वाले फ़ोन को पीछे करता है या नहीं करता है। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम ट्राई करके देखने वाले हैं, क्योंकि दोनों ही फ़ोन का प्राइस तो आपको काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस मिलता है, बट ये वीवो वाला जो फ़ोन है ना भाई, ये इस टाइम काफ़ी सस्ते में आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आपको सेकंड हैंड फ़ोन चाहिए ना बिल्कुल न्यू ब्रांड कंडीशन में, तो उसके ऊपर मैंने भाई काफ़ी सारी वीडियोस में अपनी बता रखा है, और इस वाली वीडियो का भी आप जो है डिस्क्रिप्शन चेक करोगे, वहाँ पर कॉन्टैक्ट वगैरह नंबर मैंने डाल रखा है, वहाँ पर जाकर के पता कर सकते हो। ए टू जेड कोई सा भी फोन आपको सस्ते में चाहिए, दीपावली सेल चल रही है, काफ़ी ऑफर चल रहे हैं, तो एक बार आप जो ट्राई कर सकते हो। बट आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दोनों ही फोन्स का डिस्प्ले कंपैरिजन, क्योंकि ये जो आपका आईटेल वाला फोन है ना, ये तेरह हजार रुपए में भी आपको आठ जीबी रैम दो सौ छप्पन जीबी आपको स्टोरेज प्रोवाइड कराता है, जबकि ये जो है आपको सत्ताईस हजार रुपए में मिलने वाला वीवो का वी पच्चीस प्रो वाला फोन, ये आपको आठ जीबी रैम एक सौ अट्ठाईस जीबी स्टोरेज आपको प्रोवाइड कराता है। तो दोनों ही फोन के अंदर आपको जो है थ्री डी कर्व डिस्प्ले देखने को मिलती है, साथ ही आपको एमुलेट पैनल देखने को मिल जाता है। तो वही चीज हम ट्राई करने वाले हैं। अगर दोनों ही फोन के डिस्प्ले को अगर देखा जाए तो कौन से फोन की जो है डिस्प्ले बढ़िया रहने वाले। चलिए यहाँ पर ट्राई करते हैं और देखते हैं कि कौन से फोन की जो डिस्प्ले बढ़िया निकलती है। तो चलिए गाइस, हम अपने दोनों फोनों की स्क्रीनों पर आ चुके हैं। दोनों ही फोन्स का जो लुक है, डिजाइन है, वो आपको काफी कमाल का मिलता है। प्राइस में काफी ज्यादा डिफरेंस आपको देखने को मिलता है। डबल कैमरे का सेटअप मिल जाएगा आपको itel S23plus वाले फोन के साथ भी और वीवो वी पच्चीस प्रो वाले के साथ भी। दोनों ही फोन्स के अंदर आपको जो है डिस्प्ले मिलती है, थ्री डी कर्व डिस्प्ले मिलती है। और जबकि यहाँ पर आप बात करें तो ये itel S23plus वाले जो डिस्प्ले है ना, ये आपको थोड़ी सी बड़ी मिलती है। इसमें 6.78 इंचेस की full H D plus AMOLED display मिलती है थ्री डी कर्व, और इसमें आपको जो है 6.5 इंचेस की आपको जो है full H D plus AMOLED display आपको देखने को मिल जाती है। तो डिस्प्ले इसमें थोड़ी छोटी मिलती है आईटेल के मुकाबले में, but three D curve display दोनों फोन के अंदर। और गाइस दोनों ही फोन के अंदर डिस्प्ले के अंदर आपको इन डिस्प्ले फिंगर सेंसर मिलता है, जो कि काफी बढ़िया काम करता है। मैंने देख सकते हो लगा के रखा हुआ है और काफी अच्छे से जो है ना ये काम कर लेता है। यहाँ पर दोनों ही फोन के डिस्प्ले में फिंगरप्रिंट सेंसर जो है बहुत ही मस्त लगा मुझे देखने में। तो चलिए यहाँ पर हम चला करके देखते हैं कि दोनों ही फोन की जो डिस्प्ले है कौन से की सबसे ज्यादा बेस्ट जो है रहने वाली है। तो चलिए सबसे पहले मैं कुछ ऐप को स्क्रॉल करता हूं। तो यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर सबसे पहले मैंने ऐप को ओपन करा तो वीवो वाले में यहाँ पर ये चीज़ मुझे पहले देखने में मिली थोड़ी सी। तो मैसेज को ओपन करते हैं। तो वीवो वाले फोन्स में आप देखोगे तो थोड़ी सी जो एप्लीकेशंस वगैरह वो पहले से एकदम से ओपन हो जाती है, तो ये चीज़ देख सकते हो। जबकि आपको जो है इस वाले फोन्स में जो है हमारे पास आईटेल का, इसमें थोड़ी सी स्लो चलती है और अभी तक भी ओपन पे ले रहा है, तो दोबारा से एक बार ओपन कर लेते हैं। तो ये दोबारा में देख सकते हो थोड़ा सा स्क्रॉल वगैरह थोड़ा टाइम लेता है। तो इसमें तो प्रोसेसर की वजह है, क्योंकि प्रोसेसर आपको वीवो वी पच्चीस वाले फोन में अच्छा मिल जाता है itel S23 के मुकाबले में, तो ये चीज़ आप देख सकते हो। अब इसके बाद यहाँ पर हम बात करें दोनों ही फोन्स में, तो यहाँ पर आप देखोगे ट्राई करोगे काफ़ी चीज़ें, जैसे एल्बम वगैरह ट्राई करोगे आप, तो इस वाले फ़ोन में पहले आपको ओपन देखने को मिल जाती है। प्ले स्टोर वगैरह ओपन करोगे तो ये तो चीज़ें आपको कुछ चीज़ें सेम आपको देखने को मिलती हैं। तो बाकी यहाँ पर आप जो स्क्रॉल वगैरह करते हो ना, ये चीज़ें स्क्रॉल करते हो तो ऊपर को स्क्रॉल करोगे तो चलाओगे तो स्मूथनेस जो है आपको थोड़ी सी वीवो वाले फ़ोन्स में ज़्यादा मिलेगी, बट यहाँ पर प्राइस में भी तो भाई डिफरेंस है, डबल से भी ज़्यादा का आपको प्राइस देखने को मिल रहा है, दुगने प्राइस में आपको ये चीज़ तो मिलनी भी चाहिए वैसे भी। तो चलिए अब बात कर लेते हैं डिस्प्ले में। आपको दोनों ही फ़ोन्स की जो डिस्प्ले है कुछ कंटेंट वगैरह चलाते हैं कि कौन से फ़ोन्स में आपको अच्छा कंटेंट्स देखने को मिल जाते हैं। तो दोनों ही फ़ोन्स में चलिए मैं एल्बम को ओपन कर लेता हूँ। तो एल्बम को ओपन किया और मैंने यहाँ पर कुछ वीडियोस वगैरह डाली हुई हैं, तो इनको मैं ओपन करके आपको दिखा देता हूँ और चला करके इनको जो है दिखा देता हूँ कि कौन से फ़ोन में आपको बढ़िया जो है स्क्रीन आपको देखने को मिलती है। तो गाइस दोनों ही फ़ोन के अंदर जो है मैंने डिस्प्ले को यहाँ पर जो है कंटेंट चला के रख दिया है और दोनों ही फ़ोन्स की जो ब्राइटनेस है ना वो मैंने यहाँ पर फुल कर दी है। तो मैं आपको दिखा भी देता हूँ। तो इस वाले फ़ोन्स की ब्राइटनेस थोड़ी सी कम थी तो इसकी मैंने फुल कर दी है दोनों ही फ़ोन्स की। तो यहाँ पर कंटेंट्स वगैरह देख सकते हो दोनों ही फ़ोन्स में आपको जहाँ तक मुझे लग रहा है कि भाई सेम आपको देखने को मिल रहा है। और बाकी आप खुद कमेंट करके बताना कि आपको ये चीज़ सेम मिल रही है नहीं मिल रही है। तो दोनों ही फ़ोन्स के अंदर अगर आप जो है वीडियो कंटेंट्स वगैरह देखोगे या फिल्म वगैरह देखोगे या मूवीज़ देखोगे तो आपको काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस देखने को मिलने वाला है। तो दोनों ही फ़ोन्स के अंदर डिस्प्ले तो भाई मुझे काफ़ी सेम मिली यार, आपको इतने सस्ते फ़ोन में ना इतनी अच्छी डिस्प्ले आपको देखने को मिल रही है, जो कि मुझे भाई बहुत ही बढ़िया चीज़ें लगी। ये चीज़ आप देख सकते हो, दो काफ़ी कमाल के कंटेंट्स आप देख सकते हो दोनों ही फ़ोन्स के अंदर। तो ये चीज़ मुझे देखने में लगी। बाकी आप खुद कमेंट करके बताना कि आपको दोनों फ़ोन्स के डिस्प्ले में कोई भी डिफरेंस वगैरह आपको देखने में लग रहा है या नहीं लग रहा है। बाकी आप देख सकते हो, बाकी कुछ भी चीज़ चलाओगे ना तो कंटेंट्स वगैरह चलाओगे तो ये तो काफ़ी बढ़िया एक्सपीरियंस रहने वाला है। तो डिस्प्ले वगैरह देख सकते हो, तो इसकी जो ब्राइटनेस है थोड़ी ज़्यादा हो रही है इस टाइम पे, और कुछ आपको दोनों फ़ोन्स की ब्राइटनेस आपको इतनी ज़्यादा आपको देखने को मिल जाती है। तो ये ब्राइटनेस है दोनों फ़ोन्स की। लुक डिज़ाइन भी काफ़ी कमाल का है, चलाने में एक्सपीरियंस भी आपको काफ़ी ज़्यादा मस्त लगने वाला है दोनों फ़ोन्स का। तो मुझे काफ़ी बढ़िया लगा। अगर आपको एक वही अच्छा फ़ोन और अच्छे डिस्प्ले वाला फ़ोन चाहिए सस्ते प्राइस में तो आप itel S23 पे जा सकते हो। बाकी आपके पास vivo V25 Pro वाले फ़ोन्स की भी चॉइस आपको मिल जाती है। हालांकि ये थोड़ा ओल्ड मॉडल हो चुका है, बट इस टाइम पे लेटेस्ट मॉडल जो है हमारे पास वो आईटेल का S23 plus है, 4G phone है। बट ये चीज़ आप थोड़ा सा देख लेना एक बार। बाकी ये वीडियो आपको यार कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।